हम पढ़ रहे थे बच्चों Htet के लिए, उसी सीरीज में आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, THERMODYNAMICS। ठीक है, चैप्टर इंपॉर्टेंट रहेगा। 2021 में भी दो या तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे, तो आसान चैप्टर है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तो ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अगर हम इसका एक बेस तैयार करें तो सबसे पहले तो आपको बताना होना चाहिए कि सिस्टम क्या होता है और सराउंडिंग क्या होता है। क्या बच्चों, एक सिस्टम होता है और एक क्या होता है, सराउंडिंग होता है। सिस्टम जो आपके अंडर ऑब्जर्वेशन है वो सिस्टम है, उसको छोड़ करके जो कुछ भी बच गया वो है सराउंडिंग, और दोनों को मिला करके क्या बन जाता है बच्चों, यूनिवर्स। ठीक है, फिर आपको पता होना चाहिए एक ओपन सिस्टम होता है, एक क्लोज सिस्टम होता है, और एक क्या होता है जो बिल्कुल आइसोलेटेड सिस्टम होता है। क्या होता है, आइसोलेटेड सिस्टम। ओपन क्या, जैसे भाई आप कोई चीज़ यहाँ पे गर्म कर रहे हैं, यहाँ पे मास का एक्सचेंज भी हो रहा है, एनर्जी का एक्सचेंज भी हो रहा है, तो इसको क्या बोल देते हो आप, इसको ओपन सिस्टम बोल देते हो। इसकी वॉल्स कैसी होती हैं, डाई थर्मल नेचर की होती हैं। ठीक है, किसकी, डाई थर्मल नेचर की होंगी। अगर आप बात करते हैं क्लोज सिस्टम की, इस बर्तन को अब आप ढक दो, यहाँ से सिर्फ क्या जाएगी, यहाँ से एक्सचेंज होगा बच्चों, सिर्फ किस चीज़ का, एनर्जी का एक्सचेंज होगा, मास का एक्सचेंज नहीं होगा। मास यहाँ से बाहर नहीं जाएगा, एनर्जी जा सकती है। इसकी वॉल भी कैसी होती है, क्लोज वाले की डाई, डाई थर्मल होती है। आइसोलेटेड वाले में क्या होता है, जैसे अपने थर्मस होते हैं ना, वो बोतल आती है, ठीक है, उसमें से ना मास जा सकता है और हमने गर्म पानी रखा तो गर्म ही रहता है। ठीक है, ऐसा होता है ना। तो इसकी जो वॉल होती है वो एडियाबैटिक नेचर की होती है, जो हीट को एक्सचेंज नहीं होने देती, और क्लोज है तो मास तो वैसे जा नहीं सकता, तो वो क्या है, हीट का एक्सचेंज नहीं होने देती, एडियाबैटिक वॉल आप उसको बोलते हो। फिर जो इंपॉर्टेंट बात है बच्चों वो है इंटेंसिव और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। ठीक है, इंटरनल ये है इंटेंसिव, ठीक है, जो मास पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है, जो क्वालिटी पे डिपेंड करता है, क्वांटिटी पे नहीं। एक्सटेंसिव होता है जो मास पे डिपेंड करेगा बच्चों। जैसे इंटेंसिव में आपको ध्यान रखना है पीडीटी, ठीक है, पीडीटी क्या है, ये आप प्रेशर है, डेंसिटी है और टेम्परेचर है। और क्या होगा, मोलर हीट कैपेसिटी, क्या होगी, मोलर हीट कैपेसिटी। ठीक है, पढ़ेंगे इसको भी, मोलर हीट कैपेसिटी को भी। फिर आपके पास क्या होता है बच्चों, यहाँ पे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, क्या है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। फिर आपके पास यहाँ पे एक तो वेपर डेंसिटी आ जाती है और एक आ जाता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये दोनों भी क्या आते हैं बच्चों, इंटेंसिव में आते हैं। फिर अगर एक्सटेंसिव की बात की जाए तो एक यहाँ पे आप, अ, मास और वॉल्यूम है, मास तो मास पे डिपेंड करने वाला है, तो ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। एक आपके पास आप याद करो, ये मूव we से याद रखो, ये ही, ठीक है। अ, यहाँ पे एच क्या है, ये है बच्चों एंथैल्पी, और ई क्या है, इंटरनल एनर्जी, इसको यू से भी रिप्रेजेंट किया जाता है। एच एंथैल्पी होता है, यू क्या होता है बच्चों, यू आपके पास होता है इंटरनल एनर्जी। फिर आप इससे आगे है सीजीएस, ठीक है, अब सी क्या, सी का मतलब क्या है, हीट कैपेसिटी। यहाँ पे मोलर थी और स्पेसिफिक थी, यहाँ पे सिर्फ हीट कैपेसिटी है। जी का मतलब है गिब्स फ्री एनर्जी, ये हमने अपनी जो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री थी वहां भी पढ़ा था। और यहाँ पे एस का मतलब है बच्चों एंट्रोपी, ठीक है। और तब दो एक्सटेंसिव चीजों का आप डिवाइड करते हो तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी बाहर निकल के आती है। फिर ध्यान रखना है स्टेट फंक्शन और पाथ फंक्शन। स्टेट फंक्शन होता है जो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करे, उसको आप स्टेट फंक्शन बोलते हो, ठीक है। जैसे अपना P V O T, pressure volume of और टेम्परेचर। और जो इंटरनल एनर्जी होती है, जो मतलब जैसे अपनी काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, सब एनर्जी का सम ही क्या कहलाता है, इंटरनल एनर्जी। वो भी क्या कहलाती है बच्चों, वो भी स्टेट फंक्शन, मतलब इनिशियल और फाइनल पे डिपेंड करती है, किस रास्ते से क्या हुआ, कौन गया, उस पर कोई डिपेंडेंसी उसकी नहीं होती। पाथ फंक्शन जो पाथ पे डिपेंड करने वाला है उसमें कौन कौन आता है, एक तो हीट आता है और एक वर्क आता है, ठीक है। हीट और वर्क आएगा। हीट क्या होता है बच्चों, जो एनर्जी ट्रांसफर होता है ना टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से, उसको आप हीट बोलते हो। टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो भी हीट ट्रांसफर होती है उसको आप क्या बोल देते हो, अपना नॉर्मल हीट, ठीक है। फिर आपको पता होना चाहिए आ, किस चीज़ के बारे में, जो फर्स्ट लॉ ऑफ THERMODYNAMICS है कि heat neither be created not be destroyed, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट की जा सकती है, ठीक है। और हीट का जो आप मतलब क्या यहाँ पे पूरा वो बनता है फॉर्मूला, आप लिखते हैं delta U is equal to Q plus में डब्ल्यू। इंटरनल एनर्जी, हीट और डब्ल्यू क्या है, वर्क, और वर्क को आप लिख सकते हो पी डेल्टा वी, प्रेशर, और ये है वॉल्यूम चेंज, ठीक है। अगर देखो हीट को एब्जॉर्व किया जाता है सिस्टम, मतलब सिस्टम ने हीट एब्जॉर्व कर ली, उसके पास क्या आई है, हीट आई है बच्चों, तो वो पॉजिटिव कहलाती है। हीट क्या की गई है, एब्जॉर्व की गई है, एच यहाँ पे ए, हीट एब्जॉर्व की गई है तो वो पॉजिटिव होती है। अगर हीट रिलीज हो जाती है सिस्टम से, बाहर चली गई, ठीक है ना, बाहर क्या है, निकल गई, तो वो होती है नेगेटिव। और फिर है वर्क, आपको पता होना चाहिए अगर सिस्टम पे वर्क किया गया है, मतलब किसी और ने किया है तो पॉजिटिव वर्क होता है, अगर वर्क सिस्टम के द्वारा किया गया है तो वो नेगेटिव वर्क कहलाता है। बात समझ में आ गई है। फिर आपको पता होना चाहिए एक आइसोबारिक सिस्टम होता है बच्चों, आइसोबारिक, एक आइसोकोरिक होता है और एक आइसोथर्मल होता है। आइसो जो अपने पास क्या है, बारिक है, प्रेशर यहाँ कांस्टेंट रहेगा, पी जीरो रहेगा, आइसोकोरिक वॉल्यूम जो रहेगी चेंज वो जीरो रहेगा, आइसोथर्मल जो टेम्परेचर में जो चेंज रहता है बच्चों वो जीरो रहेगा। फिर आपको पता होना चाहिए साइक्लिक प्रोसेस क्या होता है, क्या है साइक्लिक जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है। पहली बात तो यहाँ पे जो बच्चों चेंज आप मतलब इनिशियल और जो फाइनल स्टेट है वो क्या होती है, सेम होती है। मतलब मान लीजिए कोई यहाँ से चीज चली है, वो घूम फिर के यहीं पे आ जाएगी, इनिशियल और फाइनल स्टेट क्या है, सेम है, तो वो आपको कुछ भी बना के देगा। इसकी दो कंडीशन है कि कोई भी साइक्लिक प्रोसेस कब होगा। साइक्लिक प्रोसेस में एक तो जितने भी स्टेट फंक्शन है बच्चों वो जीरो होते हैं, साइक्लिक स्टेट मतलब साइक्लिक प्रोसेस में ऑल स्टेट फंक्शन जो होंगे, स्टेट फंक्शन वो सारे क्या होंगे, जीरो होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जैसे एक तो लूप बनना चाहिए हंड्रेड परसेंट, मतलब साइक्लिक स्ट्रक्चर होनी चाहिए। ये सिंगल लाइन को आप नहीं कह सकते कि एक साइक्लिक है, ठीक है ना। अब यहाँ पे मान लीजिए कुछ ऐसे दे रखा है, भाई यहाँ प्रेशर है, यहाँ वॉल्यूम है और यहाँ कुछ ऐसे एक बना दिया गया, तो यहाँ एक लूप बन रहा है, ये क्लोज सिस्टम है, ठीक है, ये क्लोज है, तो ये भी साइक्लिक प्रोसेस कहलाएगा। मान लीजिए ये ऐसे चल रहा है, ठीक है, ये ऐसे चल रहा है, तो यहाँ देखो इस पूरे, इस पूरे लाइन में, इस पूरे सिस्टम में प्रेशर कांस्टेंट है, तो मतलब ये आइसोबारिक है। और यहाँ पे एक्सपेंशन हो रही है कि कंप्रेशन हो रही है, एक्सपेंशन, क्योंकि वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम यहाँ बढ़ रहा है, वॉल्यूम यहाँ बढ़ रहा है, और तब भी एक्सपेंशन होती है बच्चों तो वहां पे हीटिंग होती है, और तब भी कंप्रेशन होता है तो कूलिंग होती है, C for compression, C for cooling, ठीक है। जैसे हम नीचे जा रहे हैं, यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है, देखो ये वॉल्यूम कांस्टेंट होगी, ठीक है, तो ये आइसोकोरिक क्या है, प्रोसेस है, कैसा है, आइसोकोरिक प्रेशर है। ऐसे आपको चीजें निकालनी है, ठीक है। एक चीज आपको क्या ध्यान रखनी है बच्चों की, मान लो आप किसी भी सिस्टम पे, किसी भी सिस्टम पे, जैसे एक आपने एक सिस्टम लिया और इस पे आप क्या लगा रहे हैं, प्रेशर लगा रहे हैं, यहाँ पे क्या लगा रहे हैं, प्रेशर लगा रहे हैं। जैसे मान लीजिए इसके ऊपर हमने, ये एक सिस्टम था, इसमें गैसेस हैं या लिक्विड जो भी है, हमने इसके ऊपर एक ईंट रख दी, ठीक है, ईंट का एक पर्टिकुलर साइज होगा, ठीक है, तो ये कांस्टेंट प्रेशर लगाएगी या वेरिएबल करेगी, कांस्टेंट ही लगाएगी, तो तब भी कांस्टेंट क्या होगा, एट कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर वो प्रोसेस हमेशा इरिवर्सिबल होता है। कैसा होता है बच्चों, इरिवर्सिबल। जैसे मैंने इस सिस्टम पे क्या रखी, ईंट रखी, ये फटाफट दूसरे उसमें क्या आ जाएगा, ये यहाँ पे आ जाएगा, ये पूरा सिस्टम प्रेस होकर के, ये इरिवर्सिबल प्रोसेस है। तब भी कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर होता है तो वो इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, और ये वन स्टेप में ही हो जाता है, और ये फास्ट होता, होता है। क्या होता है, फास्ट। और अगर इसका उल्टा मानो आप कि वेरिएबल एक्सटर्नल प्रेशर लगाया जाए, वेरिएबल हम एक बार कम कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, कम कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, ऐसा कुछ होता है। वेरिएबल क्या है, एक्सटर्नल प्रेशर है, तो यहाँ पे ये रिवर्सिबल प्रोसेस होता है। ये एक तो स्लो होगा बच्चों, ठीक है, और इसी को क्वासी प्रोसेस भी बोला जाता है। क्या है, क्वासी प्रोसेस भी इसको बोला जाएगा, ठीक है। बोलो आपको बात समझ में आ गई। फिर आपको एक दो चीजें और ध्यान रखनी है कि जो वर्क है, वर्क है बच्चों आइसोथर्मल, आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपेंशन के लिए आपको कैसे लिखना है, ठीक है, किस चीज के लिए आपको आइसोथर्मल, किसके लिए, रिवर्सिबल एक्सपेंशन के लिए, रिवर्सिबल एक्सपेंशन के लिए वर्क कैसे लिखना है वो देखो। आप लिखोगे माइनस टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ठीक है, और ये एन आर टी, यहाँ लिखोगे N R T V two by V one, V two by V one, ठीक है।
और अगर प्रेशर होगा, प्रेशर अगर होगा बच्चों, यहाँ पे लॉगरिथम भी लगाना, लॉगरिथम, ठीक है, R T logarithm V two by V one, ठीक है। अगर यहाँ प्रेशर होगा तो यहाँ P one by P two, क्योंकि वॉल्यूम और प्रेशर एक दूसरे का क्या होते हैं बच्चों, इनवर्स होते हैं। बोलो बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अगर कैसा है बच्चों, यहाँ पे ये तो रिवर्सिबल प्रोसेस था, अगर जैसे ये जो लिखा है ये रिवर्सिबल के लिए लिखा है, अगर इरिवर्सिबल के लिए लिखा जाए, किसके लिए, इरिवर्सिबल के लिए, तो आप लिखोगे W is equal to minus P external, P external और डेल्टा वी, और डेल्टा वी को लिख सकते हो V two minus V one, ठीक है। किसके लिए लिखा गया है ये, तब कांस्टेंट प्रेशर हो एक्सटर्नल, जिसको आप इरिवर्सिबल प्रोसेस बोलते हो, ठीक है। और अगर कंप्रेशन हो जाएगा तो बच्चों वॉल्यूम यहाँ पे क्या हो जाएगी, ये तो आप समझ गए होगे भाई, कंप्रेशन में वॉल्यूम कम हो जाती है, मतलब अपनी we to कम हो जाएगी और we one क्या हो जाएगी ज्यादा, मतलब पहले वॉल्यूम क्या रही होगी अपनी ज्यादा और फिर बाद में क्या हो गई होगी कम। कंप्रेशन में यही तो होता है, पर जो एक्सटर्नल प्रेशर वाली बात है इसको आप जरूर ध्यान रखने वाले हैं, ठीक है। फिर अब हम बात करते हैं बच्चों हीट कैपेसिटी की, किसकी, हीट कैपेसिटी। अब देखो आपके पास कोई एक सब्सटेंस है, क्या है, एक सब्सटेंस है, हीट कैपेसिटी में हम बात कर रहे हैं कि उसका एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए आपको कितनी हीट एब्जॉर्ब करनी पड़ती है उस सिस्टम को, उसको हीट कैपेसिटी बोला जाता है, ठीक है। The amount of heat absorbed by a system to increase its temperature by one degree, ठीक है, कि एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कितनी एनर्जी हीट एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी, ठीक है, वही हीट कैपेसिटी होती है। इसको लिखा कैसे जाता है, इसको लिखा जाता है बच्चों क्यू बाय टी, यूनिट हो जाएगी ये जूल और टेम्परेचर की होती है केल्विन, ठीक है। फिर अगर आप लिखो मोलर हीट कैपेसिटी, जो कि इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, मोलर हीट कैपेसिटी आप लिखते हो कि भाई जो एक मोल मतलब जो सब्सटेंस है उसका एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाना, अब आपको ऊपर तो कोई कंडीशन, कंडीशन नहीं थी, यहाँ पे है एक मोल सब्सटेंस का एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जो एनर्जी चाहिए, इसको कैसे लिख दोगे, क्यू, ये number of mole delta T, ठीक है। यूनिट तो बना दोगे इसकी, भाई ये जूल हो जाएगी, एन के लिए मोल लिख दोगे और ये केल्विन लिख दोगे। अच्छा फिर होती है बच्चों आपके पास स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, जिसको सी एस भी लिख दो या सिर्फ एस लिख दो। इसको लिखते हो कि भाई एक ग्राम सब्सटेंस का एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, तो उसको लिखते हो क्यू एम डेल्टा टी, ठीक है। मास की तो आप पता ही है, ग्राम यूनिट आप बना लेना। फिर होता है बच्चों आपके पास जो सीपी, तब आप कांस्टेंट क्या रखते हो, प्रेशर रखते हो, तब मतलब वहां पे क्या हो जाएगा ही, अ, मतलब डिग्री अपना स्पेसिफिक क्या है ये अपना हीट कैपेसिटी, ठीक है।
तब क्या होगा, प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, तो ये कहलाती है क्यू पी और बाय में डेल्टा टी। हीट क्या हो जाएगी फिर, क्यू पी हो जाएगा। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है और तब आप हीट कैपेसिटी मेजर कर रहे हो तो वो हो जाएगा Q V by delta T, ठीक है। अगर यही सी पी एम लिख दें, कांस्टेंट प्रेशर है और मोलर हीट कैपेसिटी निकाल रहे हो तो ये हो जाएगा क्यू पी ही लिखा जाएगा, यहाँ एन डेल्टा टी होगा, ठीक है, टी। यहाँ पे सी वी होगा, एम लिख दिया जाएगा, क्यू वी ये एन डेल्टा टी, ये तो सेम रहेगा। नीचे वाले में क्या लिख दोगे बच्चों, ये स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हो जाएगा, कांस्टेंट प्रेशर पे हो जाएगा, यहाँ एम डेल्टा टी लिख देना, यहाँ पे भी सेम कर देना, बस ये क्यू वी ऊपर लिखना, ठीक है। यहाँ पूछा क्या जाता है भाई, क्यू पी की वैल्यू आप निकाल सकते हो यहाँ पे, जैसे ये सी पी एम है मोलर हीट कैपेसिटी, इसको सीधा कई बार सी पी भी लिख दिया जाता है, ठीक है। तो आप क्यू पी की वैल्यू कैसे निकालोगे, ये एम, ये एन डेल्टा टी इधर ले जाओगे, मतलब सी पी एन, एन लिखो, एन डेल्टा टी, ये वैल्यू आ जाएगी ना। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, समझ में आ गई। ये चीज आपको नहीं भूलनी है, ये फॉर्मूला मतलब पूछा जा सकता है। फिर अगर एडियाबैटिक प्रोसेस की बात की जाए, किसकी, एडियाबैटिक प्रोसेस, जिसमें क्यू क्या होता है बच्चों, जीरो माना जाता है। एडियाबैटिक क्योंकि हीट एक्सचेंज नहीं होगा तो क्यू जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे इसमें लगा दो कि delta U is equal to अपने पास क्यू प्लस डब्ल्यू, ये जीरो हो गया तो delta U is equal to W के बराबर यहाँ पे हो जाता है, ठीक है, समझ में आ गया है। फिर अगर हम डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें गैसेस में, क्या है डिग्री ऑफ फ्रीडम, उसको एफ से रिप्रेजेंट किया जाता है, किससे, एफ से। अगर मोनोएटॉमिक गैस है तो वो तीन तरीके से रोटेट कर सकती है, यही डिग्री ऑफ फ्रीडम है। मोनोएटॉमिक गैसेस जैसे अपने पास आर्गन है, हीलियम है, नियोन है, ये सारी मोनोएटॉमिक है, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब एक्स एक्सिस पे घूम सकती है, वाई पे, जेड पे, ट्रांसलेशनल ये मूवमेंट होगी, ठीक है। तो थ्री टी हो जाएगा, ट्रांसलेशन मूवमेंट हो जाएगी। इसके लिए सीवी निकालना है और सीपी निकालना है। जो आप डिग्री मतलब सीवी निकालते हो बच्चों, वो निकालते हो, मतलब उसको लिखते हो फ्रीडम एफ आर बाई में टू लिखते हो, ठीक है। और इसको निकाल देते हो, जो भी सीवी आएगा ना प्लस में वन कर देना, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या है भाई, थ्री टी है, तो आप कैसे निकालोगे, थ्री आपके पास यहाँ पे क्या हो जाएगा आर बाई में टू, और यहाँ पे फाइव आर बाई में टू, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा आपके पास डायटोमिक, मतलब आपके पास एच टू है, एन टू है, फिर ट्राइएटॉमिक ही निकालनी है जैसे सी ओ टू है। यहाँ पे ट्रांसलेशन मूवमेंट तो होती हैं, साथ में रोटेशनल भी होती हैं, पर दो ही होती हैं। जो इनकी खुद की एक्सिस की मूवमेंट होती है ना बच्चों, वो काउंट नहीं की जाती किसमें, डायएटॉमिक में। तो ये कितना हो जाएगा अपने पास, फाइव हो गया, ठीक है। तो इसको लिख दोगे फाइव are बाई में टू, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, सेवन आर बाई टू। यहाँ पे तीन ही ट्रांसलेशन होती है, तीन ही रोटेशनल होती हैं, तो सिक्स आर बाई टू हो गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री आर और इसमें प्लस वन कर दो, ये फोर आर हो गया, ठीक है। बोलो बात समझ में आ गई। यहाँ पे ऐसे डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाला जाता है। आइसोकोरिक सिस्टम आपको पता होगा, वहां क्या हो जाता है बच्चों, आइसोकोरिक में वॉल्यूम कांस्टेंट हो जाती है। वॉल्यूम क्या हो जाती है, वॉल्यूम हो जाती है कांस्टेंट, मतलब वी हो जाता है जीरो। अगर आपके पास ये है delta U is equal to Q और वर्क को आप लिख सकते हो पी डेल्टा वी, यही जीरो हो गया, मतलब वर्क जीरो, तो डेल्टा यू किसके बराबर आ जाता है, क्यू वी आप इसको लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट पे ये चीज निकली है तभी उसको क्यू वी बोला गया था, ठीक है। और अगर यही प्रेशर कांस्टेंट पे निकाला जाता है ना बच्चों, तो आप क्या लिख देते हो उसको, क्यू पी लिख देते हो, और ये डेल्टा यू की जगह पे उसको एच लिखा जाता है, एंथैल्पी लिखा जाता है। क्यू पी किसके बराबर होता है, एंथैल्पी के बराबर होता है, ठीक है। एंथैल्पी और अपना जो इंटरनल एनर्जी है उसमें क्या रिलेशन है, delta H is equal to delta U plus में एन जी आर टी। ये मोल है किसके, गैसेस के, उसका चेंज निकालते हैं। चेंज कैसे निकालते हैं, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करके। जो भी अपना किसका गैसेस के मोल होंगे प्रोडक्ट में माइनस जो रिएक्टेंट में मोल होंगे, ऐसे करके आप निकालते हो। अगर बच्चों डेल्टा एन जी क्या है, जीरो है, तो डेल्टा एच और डेल्टा यू आपस में बराबर होंगे। अगर डेल्टा एन जी जीरो है तो डेल्टा एच यू बराबर होंगे। अगर डेल्टा एन जी लेस है मतलब कम है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेल्टा एच भी हो जाएगा कम और डेल्टा यू हो जाएगा ज्यादा। अगर डेल्टा एन जी यहाँ पे ज्यादा आया, क्या आया ज्यादा, तो डेल्टा एच भी क्या हो जाएगा, ये ज्यादा हो जाएगा कंपैरिजन टू डेल्टा यू। फिर अगर आपसे पूछा जाए कि कोई भी चीज फ्री एक्सपेंशन हो रहा है, जहां पे क्या हो रहा है, फ्रीली कोई चीज एक्सपेंड हो रही है, तो तब भी कोई चीज फ्रीली एक्सपेंड होती है तो वहां पे पी एक्सटर्नल क्या है बच्चों, जीरो है। क्या है, पी एक्सटर्नल क्या माना जाता है, जीरो माना जाता है। और मान लीजिए यहाँ वैक्यूम की आप बात कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में फ्री एक्सपेंशन में डेल्टा यू भी जीरो होता है, क्यू भी जीरो होता है और वर्क भी क्या होता है बच्चों, यहाँ पे जीरो होता है, ठीक है। फिर आपको जो अपना एक तो आपने पढ़ लिया फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ में जहां पे हमने क्या बात की, जो एनर्जी है ना तो आप उसको क्या कर सकते हैं, ना तो उसको बना, मतलब neither be created not be destroyed, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में क्या कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। और जो भी डेल्टा एच और डेल्टा यू को मेजर करने के लिए कैलोरीमीटर जो होता है बच्चों, उसका यूज किया जाता है, ठीक है। फिर बात अगर हम करें सेकंड जो ला है हमारे पास, वो क्या कहता है कि जो यूनिवर्स की जो एंट्रोपी है बच्चों, वो कंटिन्यूअसली क्या हो रही है, वो इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। और तब भी आपको कोई भी प्रोसेस करना है, ठीक है, क्या करना है, कोई भी तब प्रोसेस करना है तो आपको थोड़ी बहुत जो एक्सटर्नल जो फोर्सेस हैं उसकी रिक्वायरमेंट आपको होती है। किसकी, बाहर से, मतलब आपको कुछ ना कुछ फोर्सेस जो हैं वो लगानी पड़ेंगी, ठीक है।
एंट्रोपी जो होती है बच्चों वो स्टेट फंक्शन होती है। एंट्रोपी डेल्टा एस आप लिख सकते हो या एस लिख सकते हो, चेंज के लिए डेल्टा है, ठीक है। एंट्रोपी क्या होती है, रैंडमनेस होती है, डिसऑर्डर को मेजर करने की एक डिग्री है, ठीक है। क्या है, state function, S for entropy, S for state function है। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, और क्या होती है, एक्सटेंसिव होती है। इसकी यूनिट आपको जानते हो, इसको क्या लिखते लिख सकते हो, क्यू रिवर्सिबल बाय टी, ठीक है। तो इसकी भी क्या हो जाएगी, जूल पर केल्विन। समझ में आ गया। और इसको कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं एंट्रोपी को, एक तो सबसे ज्यादा गैस की होती है, फिर लिक्विड की होती है, सबसे कम होती है सॉलिड की, ठीक है। अगर एनजी जो होता है बच्चों, नंबर ऑफ मोल, जो गैसियस जो मोल है, अगर वो ज्यादा है तो एंट्रोपी भी ज्यादा होंगे, अगर ये कम होंगे तो एंट्रोपी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। एंट्रोपी बढ़ती है तो हम पॉजिटिव बोलते हैं, एंट्रोपी घट जाती है तो वो नेगेटिव हो जाती है। एंट्रोपी टेम्परेचर के क्या होती है, डायरेक्टली होती है, और प्रेशर के क्या हो जाती है बच्चों, इन्वर्स हो जाती है। तब भी कोई चीज मिक्स की जाती है, मिक्सिंग तब होती है तो एंट्रोपी हमेशा ही बढ़ती है, चाहे सॉलिड सॉलिड को मिला लो, लिक्विड लिक्विड को मिला लो, या फिर गैस गैस को मिला लो, मिक्सिंग में हमेशा एंट्रोपी जो होती है वो बढ़ जाती है। एंट्रोपी अगर आप देखो कहीं, देखो अगर क्या किया जाता है, जैसे एग को बॉईल किया जाता है तो वहां पे रैंडमनेस इंक्रीज हो रही है बच्चों, क्या हो रही है, पार्टिकल्स ब्रेक डाउन हो रहे हैं, तो वहां पे जो एंट्रोपी है वो इंक्रीज होती है। तो रब, रबर जो होती है उसको खींचा जाता है तो वहां पे जो एंट्रोपी है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। तब भी पीपीटी जहां पे प्रेसिपिटेशन रिएक्शन होती है वहां एंट्रोपी डिक्रीज होती है, जहां कोई डिसोल्यूशन होती है या आयनाइजेशन आयन में कोई चीज बन रही है तो वहां पे जो एंट्रोपी है वो इंक्रीज हो जाती है। रस्टिंग तब होता है आयरन का, रस्टिंग ऑफ आयरन, वहां भी जो एंट्रोपी होती है बच्चों वो इंक्रीज होती है, ठीक है। एंट्रोपी अगर बात की जाए जो अपने पास ग्रेफाइट होता है, ग्रेफाइट जो होता है बच्चों उसकी एंट्रोपी ज्यादा है कंपैरिजन टू डायमंड के, ठीक है। फिर कुछ एंट्रोपी है जैसे entropy of fusion, entropy of vaporisation या एंट्रोपी ऑफ सब्लिमेशन, ठीक है। कैसे निकाली जाती है भाई, ये डेल्टा एस है। एंड आप फ्यूजन जानते हैं ना क्या होता है, फ्यूजन का मतलब होता है सॉलिड से कोई चीज लिक्विड में जा रही है, मतलब आप मेल्ट कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर ये डेल्टा एच बाय में टी, और वो भी मेल्टिंग वाला टेम्परेचर, ठीक है, ऐसे। और ये पता है डेल्टा एस कब भी कैसे निकालोगे बच्चों, मान लो आपको रिएक्शन दे रखी है रिएक्टेंट से प्रोडक्ट, तो आप क्या करोगे, आप एंट्रोपी चेंज कैसे निकालोगे, प्रोडक्ट की माइनस में रिएक्टेंट की। ऐसे एंट्रोपी आपको जितनी भी अब ये आएंगी ना टर्म्स, वहां पे सबकी ऐसे ही निकालनी है, प्रोडक्ट माइनस में किसके कर दोगे, रिएक्टेंट की कर दोगे, ठीक है। ये तो फ्यूजन है। अब फिर क्या आ जाएगी, एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। अ, ये डेल्टा एच ऐसे ही पुट करना है, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करके, और जो भी टेम्परेचर यहाँ पे गिवन होगा, और एंट्रोपी या तो चेंज ही गिवन होगा या आपसे निकलवाई जाएगी, ठीक है।
अच्छा, आपके पास फिर क्या है, एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन, मतलब कि लिक्विड से गैस में कन्वर्ट करना वेपराइजेशन, उसमें डेल्टा एच वेपराइजेशन और बॉइलिंग यहाँ पे होगी। अगर सब्लिमेशन वाली होगी, डेल्टा एच सब्लिमेशन वाली होगी बच्चों, तो यहाँ पे एच सब्लिमेशन, सब्लिमेशन क्या होता है, सॉलिड का या तो गैस में जाना या गैस का सीधा सॉलिड में आना, और यहाँ पे टेम्परेचर सब्लिमेशन का ही होगा, ठीक है। अगर आप थर्ड लॉ देखें ना, तो जो भी क्रिस्टलाइन सॉलिड, मतलब अगर आप जीरो टेम्परेचर पे देखें, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे जो एंट्रोपी है वो भी जीरो हो जाती है सब्सटेंसेस की, अगर टेम्परेचर क्या हो जाता है, जीरो। एंट्रोपी यूनिवर्स की हमेशा इंक्रीज होती है, क्या होती है, यूनिवर्स की जो एंट्रोपी है बच्चों वो क्या है, इंक्रीज ही हो रही है। और जितने भी प्रोसेस हैं, नेचुरल प्रोसेस हैं, वो सारे इरिवर्सिबल हैं और स्पॉन्टेनियस हैं। जितने भी कैसे हैं जो नेचुरल प्रोसेस हैं बच्चों, वो कैसे हैं, इरिवर्सिबल हैं और साथ में क्या हैं, स्पॉन्टेनियस हैं, ठीक है। तो जो एंट्रोपी यूनिवर्स की है वो क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। ये अपना सेकंड लॉ ही है, ठीक है, यही कहता है सेकंड लॉ, ठीक है। अब आपको और क्या पता होना चाहिए गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में, ठीक है। गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है, जो अपने पास स्पॉन्टेनिटी के बारे में भी हमें बताती है। उसकी इक्वेशन आपको लिखनी है, G is equal to H minus T delta S, ठीक है ना। एच आपको पता ही लग गया होगा, एंथैल्पी है, और इसको गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन बोलते हैं, गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन इसको बोला जाता है बच्चों। इसमें क्या है कि आप जो भी डेल्टा जी अगर नेगेटिव होता है तो वो प्रोसेस हमेशा स्पॉन्टेनियस होता है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी आपको पढ़ाया था, ठीक है। क्या है, आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ाया था कि अगर डेल्टा जी नेगेटिव होगा तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा। जैसे अगर डेल्टा आपके पास एस है, अगर वो ज्यादा है प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा, डेल्टा जी जो है वो कम होना चाहिए तो प्रोसेस, अगर ये दोनों कंडीशन है प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा, ठीक है। अगर क्या हो जाए बच्चों, आपके पास जो एंट्रोपी जीरो हो जाए, एंट्रोपी क्या हो जाए, जीरो हो जाए, और डेल्टा जी भी क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो वो प्रोसेस इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। और अगर बच्चों एंट्रोपी घट जाए, एंट्रोपी नेगेटिव आ जाए और जो डेल्टा जी है वो हो जाए पॉजिटिव, तो ये प्रोसेस हमेशा नॉन स्पॉन्टेनियस होगा, इस प्रोसेस को आप नहीं करा सकते, ठीक है। फिर क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी हमें देखना है, इस इक्वेशन से ही देखना है, G is equal to H minus T delta S, all over आपको जी जो है वो नेगेटिव चाहिए, ये आपका मोटिव है, वही स्पॉन्टेनियस होगा। देखो अगर आप क्या कर लेते हैं बच्चों, आपके पास जो एच है वो तो हो पॉजिटिव, एच आपके पास हो पॉजिटिव, ठीक है, ये पॉजिटिव हो, और आपके पास जो एंट्रोपी हो वो क्या हो, नेगेटिव हो, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा, नेगेटिव नेगेटिव हो जाएगा पॉजिटिव, और ये भी पॉजिटिव, बात समझ गए, नेगेटिव नेगेटिव तो हो गया पॉजिटिव और ये भी हो गया पॉजिटिव, ये प्रोसेस हमेशा नॉन स्पॉन्टेनियस होगा, ठीक है। पहले वैसे भी एंट्रोपी क्या हो गई थी यहाँ पे आपकी, नेगेटिव हो गई थी, ठीक है, तो यहाँ क्या हो गया आपके पास, ये प्रोसेस नॉन स्पॉन्टेनियस हो गया। और अगर क्या हो बच्चों, आपके पास H भी नेगेटिव हो और एंट्रोपी आपकी पॉजिटिव हो, तो पॉजिटिव और नेगेटिव तो नेगेटिव है और ये भी वैल्यू नेगेटिव है, तो G हमेशा नेगेटिव ही आएगा, तो ये प्रोसेस हमेशा स्पॉन्टेनियस होगा। तब H नेगेटिव हो और एंट्रोपी पॉजिटिव हो तो ये स्पॉन्टेनियस होगा। पर अगर ऐसा हो जाए कि आपके पास जो डेल्टा H है वो पॉजिटिव हो जाए और डेल्टा S जो है बच्चों वो नेगेटिव हो जाए, H तो पॉजिटिव है, S नेगेटिव है। अब ध्यान से देखो, S नेगेटिव का मतलब भाई ये नेगेटिव नेगेटिव हो गया पॉजिटिव, पर ये अपने पास कहाँ गया, कहाँ गया, ये नेगेटिव नेगेटिव तो अपना हो गया बच्चों पॉजिटिव, ठीक है। पर मैंने ये पॉजिटिव ही माना है क्या, क्या माना है मैंने, ये उल्टा नहीं माना? अच्छा दोनों पॉजिटिव हैं, दोनों पॉजिटिव हैं बच्चों, ध्यान से आ, मैंने जो भी बोला है मुझे याद नहीं अभी मैंने पीछे क्या बोला है। ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो यहाँ पे लिया हमने पॉजिटिव और ये है नेगेटिव, नेगेटिव और पॉजिटिव, ये तो नेगेटिव ही रहेगा, पर ये है आपके पास पॉजिटिव वैल्यू, एक ये पॉजिटिव वैल्यू है और ये नेगेटिव वैल्यू है, तो इसको बड़ा होना पड़ेगा तभी ऑल ओवर नेगेटिव सम आएगा, मतलब इसको दस होना पड़ेगा और इसको पांच, तभी ये नेगेटिव आ पाएगा। ये कौन सा प्रोसेस हो जाएगा फिर बच्चों, यहाँ पे आप बोलोगे टी डेल्टा एस की वैल्यू ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। फिर और दूसरी कंडीशन मान लो भाई दोनों नेगेटिव हैं, दोनों नेगेटिव हैं, ये नेगेटिव नेगेटिव तो पॉजिटिव हो जाएगा, फिर डेल्टा एच को ज्यादा होना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे आप क्या बताते हो, जो क्राइटेरिया हो स्पॉन्टेनिटी है उसको आप बताते हो, ठीक है। फिर आपको कुछ बताना है कि भाई तब आप एक्सोथर्मिक रिएक्शन की बात करते हैं तो जो डेल्टा एच होता है वो कैसा होता है, नेगेटिव होता है, और जब आप एंडोथर्मिक की बात करते हो तो वो पॉजिटिव होता है, ठीक है। फिर आपको बताना है कि जो हीट ऑफ रिएक्शन होती है वो क्या होती है, ठीक है। Heat of reaction, heat of reaction का मतलब होता है बच्चों, तब आप एक रिएक्शन करते हैं ना, उसमें कितनी एनर्जी या तो रिलीज हो रही है या तो एब्जॉर्ब हो रही है, उसी को आप बोलते हो हीट ऑफ रिएक्शन, ठीक है। बात समझ में आई? कोई भी रिएक्शन है, आप कोई भी ए से भाई बी बन रहा है तो उसमें आप मतलब पूरा कंप्लीट हो, रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, तो वहां पे कितनी एनर्जी रिलीज हुई या फिर एब्जॉर्ब हुई, वही क्या होता है हीट ऑफ, हीट ऑफ बच्चों फॉर्मे अपना रिएक्शन, हीट ऑफ रिएक्शन। फिर यही एंथैल्पी ऑफ कंबशन आप बोलते हो, एंथैल्पी ऑफ कंबशन, ठीक है। किसी भी चीज को क्या करने के लिए, कंबशन करने के लिए, ठीक है, बर्न करने के लिए आपको कितनी वहां पे जो हीट चेंज है वो कितना होगा, कितनी एनर्जी या तो रिलीज होगी या तो फिर क्या होगी, एब्जॉर्ब होगी। और आपको पता है कंबशन में हमेशा एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है, ठीक है ना। तो और कंबशन कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, भाई आपके पास मीथेन है, ऑक्सीजन आप प्लस करोगे और यहाँ पे बन जाएगा CO2 और पानी, यही कंबशन है, ठीक है। तो इसको बोल दोगे आप एंथैल्पी ऑफ कंबशन, और ये निकालना हम सीखेंगे और ये नेगेटिव ही आपको मिलेगा, तब भी एनर्जी बाहर निकलती है तो आप उसको एंथैल्पी ऑफ मतलब, मतलब तभी एनर्जी बाहर निकलती है तो आप उसको नेगेटिव वैल्यू से मेजर करते हो, ठीक है। बोलो। और जो क्लैरिफिक, कैलोरीफिक बोल रहे हैं, जो कैलोरी वैल्यू होती है बच्चों अपनी किस चीज की, ग्लूकोज की, वो होती है 15.78 किलो जूल पर ग्राम, ठीक है, kilo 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 joule gram inverse, ठीक है। फिर एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन बच्चों ध्यान से सुनना, एंथैल्पी ऑफ किसकी, फॉर्मेशन। यहाँ पे आप जिस चीज से भी मान लो आपको बनाना है मीथेन, तो जो इसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल है ना मीथेन को बनाने के लिए उसके कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल लेने पड़ेंगे और उसकी स्टैंडर्ड स्टेट में लेने पड़ेंगे, और वहां जो एनर्जी का चेंज आएगा उसको एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन बोलते हो। जैसे नहीं समझ में आया, अभी समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने लिया कार्बन की स्टैंडर्ड स्टेट में आपको लेना है ग्रेफाइट को, और प्लस में H2 अपनी जो चीज नेचर में प्रेजेंट होती है ना जिस फॉर्म में, वही उसकी स्टैंडर्ड स्टेट है, ठीक है। प्लस में मैंने ले लिया H2, उससे बन गया CH4, यही एंथैल्पी ऑफ क्या निकल जाएगी बच्चों, इससे फॉर्मेशन निकल जाएगी, ठीक है। बोलो समझ में आई कि नहीं आई। और इसको भी अगर चेंज निकालना हो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन का तो आपको क्या करना है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट माइनस में रिएक्टेंट, ठीक है, सबकी यही करनी है। फिर हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन, देखो 1 ग्राम इक्विवेलेंट एसिड, ठीक है, मतलब यूज होगा 1 ग्राम, मतलब कितना एसिड यूज हो, कितना एक बेस को न्यूट्रलाइज करने के लिए, वही क्या होती है एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन। वैसे दोनों 1 ग्राम इक्विवेलेंट यूज किए जाते हैं, एसिड का भी और बेस का भी, और दोनों तब स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस तब होते हैं बच्चों, स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस तब होते हैं तो इनकी फिक्स्ड एंथैल्पी होती है जो कि होती है अपने पास minus fifty seven point one kilo joule. और अगर इससे क्या हो गए वीक आपके पास क्या आ जाते हैं, इससे वीक अगर आपके पास आ जाते हैं एसिड और बेस, तो यहाँ पे जो एंथैल्पी आएगी बच्चों वो क्या आने वाली है, इनसे तो कम ही आएगी, ठीक है ना। जैसे भाई और कोई वैल्यू आ गई तो वो इनसे कम ही जाएगी, बात समझ में आ रही है। फिर आती है एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, ये फिक्स्ड वैल्यू है, ध्यान रखना, पेपर में आया हुआ है क्वेश्चन डायरेक्ट, ठीक है। फिर है एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन मतलब कि कितना, मतलब आप एक अमाउंट क्या कर रहे हैं, डिसॉल्व कर रहे हैं एक स्पेसिफिक सॉल्वेंट में, वहां पे कितनी एनर्जी रिलीज हो रही है या फिर एब्जॉर्ब हो रही है, उसी को एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन बोलते हैं। क्योंकि हो सकता है बच्चों रिएक्शन एंडोथर्मिक भी हो सकती है, एक्सोथर्मिक भी, तो रिएक्शन मतलब एनर्जी तो रिलीज भी हो सकती है और एनर्जी तो यूज भी हो सकती है, ठीक है। फिर आपको एक लॉ होता है हेस लॉ जिसको आप बोलते हो, उसने क्या बताया था हेस लॉ ने कि भाई मान लीजिए आप एक तो यहाँ से यहाँ गए, ठीक है, एक आप जाना आपको यही है और आप गए ऐसे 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 करके पहुंचे तो आप यहीं, यहां से यहां पहुंचने में डायरेक्ट जो एनर्जी लग रही है तो यहाँ पे ऐसे ऐसे करने पे भी वो सेम एनर्जी लगेगी। अगर यहाँ 10 जूल एनर्जी लग रही थी ना, तो टोटल यहाँ भी कितनी एनर्जी लगेगी, 10, चाहे आप कितना ही घूम के आओ, मतलब एक रिएक्शन की जो एनर्जी होगी वो स्पेसिफिक होती है। फिर एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन, ठीक है, जैसे आपके पास एक जो भी मतलब क्या होगा भाई, एक गैसियस जो आपके जैसे H2 है उसको किस में कन्वर्ट करने के लिए, H में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है, वो गैस में ही होगा पर H में, एटम में कन्वर्ट करने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए उसको आप एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन बोलते हो। सेम करना है, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करके निकालनी है और कुछ भी नई बात नहीं है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है कि एंथैल्पी ऑफ आयनाइजेशन, आयन में कन्वर्ट करने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए वो एंथैल्पी ऑफ आयनाइजेशन, वही प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करके निकालनी है। एनर्जी बाहर निकलेगी नेगेटिव और अंदर जा रही है तो पॉजिटिव, ठीक है, बोलो। फिर है एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन, हाइड्रेशन मतलब कि किसी चीज में जैसे कॉपर सल्फेट है, पानी के पा-, 5 मॉलिक्यूल उसको मिलते हैं ना, तो ये ऐड करने में जितनी एनर्जी लगती है वही एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन है। एनर्जी बाहर भी निकल सकती है और, और क्या है मतलब वो ले भी सकता है। फिर क्या है एंथैल्पी ऑफ हाइड्रे-, हाइड्रोजिनेशन। हाइड्रोजिनेशन मतलब कि आपके पास एल्कीन है, H2 add करना है और वो बना ले एल्केन। जो ये हो रहा है ना ये प्रोसेस हाइड्रोजिनेशन, यही एंथैल्पी ऑफ हाइड्रोजिनेशन, जितनी एनर्जी या तो रिलीज हो या तो फिर एब्जॉर्ब हो, वही एंथैल्पी ऑफ हाइड्रोजिनेशन कहलाता है। फिर है एंथैल्पी ऑफ एलोट्रोपिक, अ, ट्रांसफॉर्मेशन, मतलब एक एलोट्रोप से दूसरे एलोट्रोप में जाना, जैसे ग्रेफाइट से डायमंड में जाना, यहाँ पे जो एनर्जी यूज होगी उसको आप क्या बोल देते हो, enthalpy of allotropic, allotropic transformation, ठीक है बच्चों। अब आप देखो जो हेस लॉ में जैसे वो बताया था ना, अब एक इक्वेशन में मान लीजिए आपने ए से एक बी आपने एक रिएक्शन लिखी, इसकी एनर्जी है माइनस दस जूल। अगर इस रिएक्शन को मैं लिख दूं बी गिव्स ए, तो आपको ये एनर्जी की वैल्यू सिर्फ प्लस टेन जूल कर देनी है, बात खत्म, ठीक है। अगर मैंने इनको दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको इस वैल्यू को भी दो से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो भी आप इक्वेशन के साथ करने वाले वही उसकी वैल्यू के साथ करने वाले हो, ठीक है। बोलो बात समझ में आ गई? मेरे हिसाब से शायद मतलब मैंने मैक्सिमम जो चीजें हैं वो कवर कर ली हैं, ठीक है। एक जो एनर्जी होती है बच्चों, वो बॉन्ड एनर्जी जिसको आप बोलते हो, क्या है बॉन्ड एनर्जी, वहां पे सिर्फ रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट आपको करना है, और जगह तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट चलना है। जहां पे बॉन्ड एनर्जी आएगी ना, वहां पे आपको थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा क्या हो जाना है, सतर्क हो जाना है, और वहां पे क्या करोगे आप, प्रोडक्ट नहीं रिएक्टेंट माइनस क्या कर दोगे, प्रोडक्ट कर दोगे, ठीक है। बोलो बात समझ में आ गई कि नहीं? बाइंडिंग एनर्जी आपको वो समझ में आना चाहिए कि बाइंडिंग एनर्जी मतलब उसमें क्या आता है, या बॉन्डिंग एनर्जी, जैसे आपको कुछ ऐसे दे रखा है भाई, ठीक है, इनकी कुछ वैल्यू दी होंगी कि भाई जैसे आपको दिया होगा कि भाई सी एच बॉन्ड है, ठीक है, वो आपको ऐसे कैलकुलेट करने पड़ेंगे, जैसे भाई यहाँ पे चार सी एच बॉन्ड है, ठीक है, ऐसे प्रोडक्ट में कैसे हैं और रिएक्टेंट में कितने हैं, वहाँ आपको फिर रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करके सारी वैल्यूज निकालनी है जो भी वहाँ डाटा गिवन होगा, ठीक है। आपको वैल्यूज दी होंगी भाई, जैसे सी सी बॉन्ड की वैल्यू दी होगी, ठीक है, सी डबल बॉन्ड सी की वैल्यू गिवन होगी, तो जो कुछ भी आपका डाटा, जैसे ये वाला यहाँ पे एक तो एनर्जी आप लोगे सी डबल बॉन्ड सी की, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे दस जूल एनर्जी दे रखी है तो दस कर दोगे, फिर ये C H C H C H चार दे रखी है तो आप क्या करोगे फिर प्लस में चार और इनकी है पांच जूल एनर्जी तो वो कर दोगे, तो ये है रिएक्टेंट साइड। फिर प्रोडक्ट में जैसे आपको यहाँ से मिल गया सी टू एच सिक्स, फिर यहाँ भी क्या है, यहाँ कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन है और ठीक है, और सबके पास क्या है फिर अपने ये हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे छह हाइड्रोजन हो गए मान लीजिए, तो यहाँ क्या करोगे माइनस सिक्स, क्योंकि रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट कर रहे हो तो सिक्स, और जो सी एच की बॉन्ड की वैल्यू है वो यहाँ पे फिर लिख दोगे पांच है ना, तो ऐसे करते जाओगे। और कार्बन कार्बन की कुछ वैल्यू दे रखी होगी, मान लीजिए सिक्स ही दे रखी है तो प्लस यहाँ पे सिक्स जूल, और जितने कार्बन कार्बन बॉन्ड होंगे उतना यहाँ पे फिर आगे मल्टीप्लाई कर देना, ऐसे आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। फिर हमें क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों यहाँ से क्या पूछे गए हैं। एक तो delta G for a spontaneous process at constant pressure and temperature. Spontaneous process के लिए डेल्टा जी क्या होना चाहिए बच्चों, नेगेटिव होना चाहिए, तो यहाँ पे ही है नेगेटिव, ठीक है। ये ला बताओ कौन सा है, at absolute zero temperature the entropy of a perfectly crystalline solid become zero, ये थर्ड लॉ कहता है, ठीक है, थर्ड लॉ ये चीज कहता है, ठीक है। फिर आपके पास है enthalpy of neutralisation of HCl by NH4OH, ठीक है। देखो जो अगर स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस होता तो ये वैल्यू होती ये 57 वाली, माइनस में, प्लस में नहीं, ठीक है। अगर ये क्या हो जाती है कि यहाँ पे वीक एसिड आ गया तो इस वैल्यू से तो कम ही वैल्यू आएगी, तो आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। फिर देखो for a gas phase reaction, ये रिएक्शन दे रखी है और यहाँ पे आपको यूं बताना कि यहाँ पे कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होगी। देखो बच्चों यहाँ पे अगर आप एनजी की वैल्यू निकालो ना, वैसे भी आप एनजी निकालने की जरूरत ही नहीं है। देखो यहाँ एक मोल है, यहाँ पे दो मोल हो गैसेस के, एक ये रहा एक ये, टोटल दो हो गए, एक से दो बन रहे हैं, एंट्रोपी क्या हो रही है इंक्रीज, और एंट्रोपी इंक्रीज शायद एक ही जगह दे रखी है यहाँ पे, ये डेल्टा एस ज्यादा है तो यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखो the enthalpy change for the reaction, ये कौन सी रिएक्शन है ये देखो पहले, ग्रेफाइट है एच टू, तब भी आप स्टैंडर्ड स्टेट में ले करके किसी चीज की क्या करते हैं फॉर्मेशन करते हैं, तो वो हीट ऑफ क्या हो जाती है बच्चों फॉर्मेशन, ठीक है। फॉर्मेशन ही है, कार्बन अपनी स्टैंडर्ड स्टेट में, हाइड्रोजन अपनी स्टैंडर्ड स्टेट में है और इसने इथेन को बनाया है, तो ये एंथैल्पी ऑफ क्या हो गई फॉर्मेशन। फिर देखो प्रेडिक्ट द एंट्रोपी, एंट्रोपी बतानी है, एक उससे दो आप बना रहे हैं, ठीक है, एटम, तो इंक्रीज हो जाएगी, डिक्रीज थोड़े होएगी, ठीक है। ये क्वेश्चन ध्यान से देखो बच्चों क्या है।
The enthalpy of combustion of cyclohexane, cyclohexane आपके पास है, साइक्लोहेक्सेन आप कुछ ऐसे बोलते हो ना, ये साइक्लोहेक्सेन है भाई, ठीक है, इसको आप लिख लो सी एच। कंबशन आपको दे रखी है साइक्लोहेक्सेन की, सी एच की कंबशन है, कंबशन मतलब कि ऑक्सीजन गिव्स आपके पास क्या मिल रही है, अम, अ, क्योंकि कंबशन मिल रही है, क्या बोल रहे हैं, कौन सी भाषा है, सी एच प्लस में ओ टू, कंबशन करते हो तो सी ओ टू प्लस में पानी, ये होता है। फिर आपने साइक्लोहेक्सीन का कंबशन किया, साइक्लोहेक्सीन का मतलब इसको सी एच ही लिख देते हैं, प्लस में ओ टू कर रहे हो और प्लस में या मतलब क्या बनेगा, यहाँ पे भी सी ओ टू प्लस में एच टू, ठीक है। अच्छा फिर क्या कर रहे हो, हाइड्रोजन का कर रहे हो, एच टू प्लस में किस ओ टू क्या बन जाएगा, एच टू ओ, ठीक है। आपको करना क्या है बच्चों, the heat of hydrogenation of cyclohexene is, hydrogenation बतानी है साइक्लोहेक्सीन की, साइक्लोहेक्सीन की हाइड्रोजनेशन करो, साइक्लोहेक्सीन से आप क्या बना दोगे, हाइड्रोजन ऐड करोगे, साइक्लोहेक्सीन बन जाएगा, ठीक है। ये वैल्यू आपको देखो कितनी दे रखी है, minus three nine two zero, ठीक है, और ये दे रखी है दूसरे वाले की minus three eight zero zero और थर्ड वाले की है माइनस टू फोर वन, ठीक है, ऐसे ही है। आपको ये टोटल रिएक्शन चाहिए बच्चों, ये वाली फाइनल रिएक्शन चाहिए, यहाँ पे क्या-क्या चीजें हुई हैं या आपको क्या चाहिए वो देखो। इनसे आपको इन तीन रिएक्शन का यूज करके ये रिएक्शन बनानी है। साइक्लोहेक्सीन लेफ्ट साइड में है, यहाँ पे भी लेफ्ट में ही है, हमें यही चाहिए। एच टू मुझे लेफ्ट में चाहिए, यहाँ पे भी इधर ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर यहाँ साइक्लोहेक्सेन इस साइड है, पर मुझे तो यहाँ चाहिए, इस रिएक्शन को पलट लो। अगर रिएक्शन पलटेगी बच्चों तो ये वैल्यू भी पलट जाएगी, मतलब प्लस की हो जाएगी। पल, पलटो इसको, सी ओ टू प्लस में पानी क्या बनेगा, सी एच प्लस में ओ टू, ठीक है, इसको काट दो। अब अब देखो मतलब कि हमें अब ये तीनों रिएक्शन हम क्या कर सकते हैं, प्लस कर सकते हैं। बात समझ में आई, क्योंकि मुझे ये रिएक्शन मिल गई। और अगर बच्चों आपको ये रिएक्शन बैलेंस करके लिखनी है, ये बैलेंस्ड है सारी, इसी वजह से तब भी ऐसा कुछ होगा, क्योंकि हो सकता है कहीं दो से मल्टीप्लाई करना पड़ जाए, तीन से करना पड़ जाए, तो वैल्यूज को भी दो और तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये कैसे होगा देखो, फिर यहाँ तो कोई जरूरत है नहीं, ठीक है। जैसे भाई यहाँ से सी ओ टू से ये सी ओ टू कैंसिल हो जाएगा, पानी से यहाँ पे ये जो पानी है वो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि और तो हमें कहीं पानी चाहिए नहीं है, ठीक है। ये पानी है कि नहीं है अपने पास, ठीक है, ये यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। ये वाला पानी जो है और कहीं बचा है अपने पास या नहीं बचा है, चलो उसको भी देखते हैं। या हाइड्रोजन तो हमें चाहिए ही, ऑक्सीजन भी आपस में यहाँ पे ये तो क्या हो जाएंगी बच्चों, ये दोनों तो क्या हो जाएंगी यहाँ पे ऐड हो जाएंगी, और हाइड्रोजन हमें चाहिए ही। देखो अभी ऐड मतलब कि देखो ये यहाँ कट होगा और यहाँ पे जो मोल होंगे वो डिफरेंट होंगे, क्योंकि ये साइक्लोहेक्सेन था और यहाँ पे साइक्लोहेक्सीन थी, तो ये आपस में ऑल ओवर सब कुछ कट जाएगा, ठीक है। अब देखो जरा क्या वैल्यू आने वाली है, आपके पास आ जाएगा कहाँ गया, इन तीनों को अब क्या करना है, ऐड करना है, माइनस माइनस तो प्लस होगा ही, तो माइनस थ्री एट जीरो जीरो यहाँ पे जोड़ रखा है, ठीक ही जोड़ रखा होगा, ये वन फोर ये, ठीक है। अब इनमें से क्या करना है, वैल्यू आपको ये माइनस की वैल्यू आएगी क्योंकि माइनस माइनस प्लस तो होगा पर साइन माइनस का, और इसमें से घटा क्या देना है, ये three nine to zero, three nine to zero, यहाँ बच गया वन, ये बच गया टू, और यहाँ बच जाएगा वन, और वैल्यू आ जाएगी बड़ा, ये माइनस है, तो ये इसका आंसर रहेगा। तो ऐसे ही आपको फाइनल रिएक्शन कैसे कैसे बन सकती है, कैसे ला सकते हो, पूरा एक्सप्लोर करके उसको लिखोगे कि कितने नंबर ऑफ मोल यहाँ पे रिक्वायर्ड होंगे, सब कुछ आपस में कट जाएगा, सिर्फ फाइनल रिएक्शन आपके पास बचने वाली है, और नहीं भी बचेगा आंसर तो आपका ऐसे ही आने वाला है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। Which of the following is an intensive property? Intensive कौन सी है बच्चों, टेम्परेचर ही इंटेंसिव है।